अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी degi Kabuli chana pulao की रेसिपी, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा और बनाने में तो बहुत इजी है। अगर आपके चावल खिले खिले नहीं बनते हैं तो इस रेसिपी को फॉलो कर कर परफेक्ट बना सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर लिए हमने 500 ग्राम चावल और Basmati Rice लिए हैं, जिसको हमने आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। अच्छे से धोकर भिगो दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर लिया है हमने देखिए कबूली चने। तो 250 ग्राम हमने लिए थे कबूली चने, जिसको रात भर के लिए धोकर भिगो दिया था। उसके बाद इसको बॉईल कर लिया। ये देखिए एक विसिल हाई फ्लेम पर लगाई बॉईल करने के लिए। उसके बाद 10 मिनट लो फ्लेम पर पकाया। उसके बाद यहाँ पर ये चने तैयार हो गए। अब यहाँ पर एक रख लिए हमने हांडी, इसमें ऐड करेंगे 100 ग्राम ऑयल और ऑयल को हम गर्म कर लेंगे। और जब तेल गर्म हो जाएगा तब इसमें ऐड करेंगे हम एक बड़े साइज़ का प्याज और प्याज़ों को कर लेना है हमें गोल्डन फ्राई। तो देखिए प्याज यहाँ पर गोल्डन फ्राई हो चुके हैं, तो बस इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे और प्याज को यहाँ पर ठंडा होने के लिए रख देंगे। फ्लेम को यहाँ पर हमने बंद कर दिया है। बंद फ्लेम पर ही हम इसमें ऐड करेंगे एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, छः हरी इलायची, पाँच लौंग ले लीजिएगा, हाफ टी स्पून काली मिर्च और वन टीस्पून ज़ीरा, एक फूल जावित्री का और एक लिया है हमने स्टार फूल। तो ये मसाले चले जाएंगे और एक तेज़पत्ता ऐड कर देंगे। और यहाँ पर हमने देखिए एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया था, जिसको हमने इस तरह से स्लाइसेस में कट कर लिया, ये ऐड कर देंगे। एक नींबू लिया था, बड़े साइज़ का नींबू था, जिसको हमने स्लाइसेस में कट कर लिया, ये भी ऐड कर देंगे। दस हरी मिर्च ली थी हमने, जिसको मिक्सी जार में डालकर इसका पेस्ट बना लिया। ये कम तीखी वाली है तो हमने दस ली थी। अब इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और टू टीस्पून सौंफ का पाउडर ऐड करेंगे, दो छोटे चम्मच। टू टीस्पून कुटा हुआ धनिया ऐड कर देंगे। ये देखिए इस तरह से थोड़ा मोटा कुटा हुआ धनिया, तो हमने दो छोटे चम्मच ये ऐड कर दिया। वन टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे, ज़ीरा पाउडर। नमक ऐड करेंगे वन टीस्पून। अभी हम चनों का नमक ऐड कर रहे हैं, बाद में जब हम राइस डालेंगे तब नमक ऐड कर लेंगे। हमने यहाँ पर छः से सात हरी मिर्च ले ली है, ये भी ऐड कर देंगे। हाफ कप दही ऐड करेंगे, ग्राम से नापेंगे तो सौ ग्राम दही होगा। अब इन सभी चीज़ों को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद फ्लेम को यहाँ पर ऑन कर लेंगे और हाई फ्लेम पर अच्छे से भूनेंगे। और जो भी इंग्रेडिएंट इस रेसिपी में मैंने यूज़ किए हैं, लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप चेक कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से ये मसाले भुन गए हैं। अब इसमें ऐड करेंगे हम चने। तो देखिए चने ऐड कर दिए हैं। चने डालकर हमें थोड़ा सा भूनना है दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पर ही।
और ये एकदम देग वाला पुलाव है, जैसे कि देग में बनाया जाता है वैसे ही हम बना रहे हैं, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने चनों को भी थोड़ा सा भून लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे पानी। तो 500 ग्राम चावल थे, दो गिलास चावल। तो यहाँ पर देखिए हमने ऐड करना है दो गिलास चावल के लिए तीन गिलास पानी ऐड कर लें। तो तीन गिलास पानी ऐड कर लेंगे। उसके बाद देखिए इसको थोड़ा सा हमने मिक्स कर दिया है। कवर करेंगे, उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। फ्लेम को हाई कर लीजिएगा और उबाल आने दीजिए। अब देखिए पानी में उबाल आने लगा है, तो इसमें ऐड करेंगे अब चावल। सिर्फ चावल ऐड करने हैं हमें, इसका पानी ऐड नहीं करना है। और चावल ऐड करने के बाद अब इसमें ऐड करेंगे नमक। तो दो छोटे चम्मच अभी मैं नमक ऐड कर रही हूँ। हाँ, तीन छोटे चम्मच अभी नमक ऐड किया है, बाकी का हम मिक्स कर लेंगे। उसके बाद टेस्ट कर लेंगे, कम लगेगा तो और ऐड कर लेंगे। हल्के हाथों से इस तरह से मिक्स कर लें। उसके बाद देखिए थोड़ा सा कम लगा तो हाफ टी स्पून और ऐड कर दिया। अब कवर कर देंगे, हाई फ्लेम पर ही पकने के लिए छोड़ देंगे। और देखिए यहाँ पर अब खोल कर देख लेते हैं। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा पानी रह गया है, तो अब इसको हमें दम पर लगाना है। तो उससे पहले, दम लगाने से पहले यहाँ पर इसमें ऐड करेंगे हम हाफ टी स्पून केवड़ा वाटर, क्योंकि ये छोटी बोतल वाला है ना तो ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग होता है, तो कम क्वांटिटी में ज़्यादा है। जो डाबर का बड़ी बॉटल का लेते हैं वो वन टेबल स्पून भी आप ऐड कर सकते हैं। तो केवड़ा वाटर ऐड करने के बाद फ्राई किए हुए प्याज ऐड कर देंगे, ऊपर से कवर करेंगे और लिड भी लगा देंगे। अब इसको दम पर रखना है हमें पंद्रह मिनट के लिए, बिल्कुल लो फ्लेम पर। लो फ्लेम कर दीजिए, पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद यहाँ पर बंद, पंद्रह मिनट बाद फ्लेम को बंद कर कर भी आप पंद्रह मिनट और छोड़ दिया करें। इससे ही होते हैं हमारे राइस जो है ना वो एकदम खिले खिले बनते हैं। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से दम लग चुका था, हमने थोड़ा सा कट किया हुआ हरे धनिया ऐड कर दिया अभी। और बस यहाँ पर मैं आपको खोल कर दिखाना चाहूँगी। देखिए एक एक दाना यहाँ पर खिला खिला बना है। परफेक्ट kabuli chana pulao यहाँ पर बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। परफेक्ट रेसिपी है, परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ, ना ही आपके चावल चिपकेंगे ना ही टूटेंगे, परफेक्टली बनकर तैयार होंगे। तो बस अब यहाँ पर सर्व कर लेंगे। और आज की मेरी ये रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं एक एक दाना खिला खिला बना है। तो इस तरह से आप ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा प्याज से गार्निश कर लिया है, ये देखिए। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।